हेलो गाइस, आज हम बनाएँगे आलू का फूला फूला कचौरी। मिनटों में बनके रेडी हो जाता है और बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। आप देख सकते हो किस तरीके से कचौरी फूल रहा है। आइए बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ पे चार पटेटो ले लिया जिनको मैंने बॉईल कर लिया था, ठंडे हो चुके हैं। मैं इनको पील कर लूँगी और इनको मैं एक फोक की हेल्प से अच्छे से मैश कर लूँगी। आप चाहो तो इन्हें हाथों से भी मैश कर सकते हो और फिर इसका आलू का मसाला बना करके रेडी करेंगे। मैंने आलू के मसाले में हरा धनिया ऐड किया है और ये अदरक है, ये भी मैंने काट करके ऐड कर दिया है। एक हरी मिर्ची मैंने ऐड किया है। धनिया पाउडर ऐड कर लेंगे, रेड चिल्ली पाउडर, स्वाद के अनुसार सॉल्ट और मैंने यहाँ पे गरम मसाला ऐड किया है। आपके पास चाट चाट मसाला पाउडर है तो वो भी ऐड कीजिएगा, आमचूर पाउडर है तो वो कर लीजिएगा। मेरे पास दोनों ही नहीं थे, मैंने दोनों ऐड नहीं किए। मसाला यहाँ पे रेडी हो चुका था और मैंने आटा भी लगा के रख लिया। आटे के अंदर मैंने सॉल्ट और थोड़ा सा अजवाइन ऐड किया था और सॉफ्ट डो लगा करके रेडी कर लिया है। अभी कचौरियों को फटाफट से हम बना करके रेडी करेंगे। मैंने इस तरीके से आटे में से बॉल बना करके थोड़ा पूड़े के जैसा उसको रोल कर लेना है, फिर उसमें आलू भर के ऐसे बंद कर लेना है और हाथ से ही इस तरीके से थोड़ा सा बना करके रेडी कर लेना है। मैं इसको बेलूँगी नहीं, मुझे हाथों से ही बना करके रेडी करना। देखिए यहाँ पे मैंने आलू बन, आलू की कचौरी बना करके रेडी कर लिया। अभी ऑयल रख देंगे गरम होने के लिए। अभी फटाफट से ऑयल गरम करके इनको मैं एक साथ में ही फ्राई कर लूँगी। ऐसे मैं कभी भी कुछ भी जैसे कचौड़ी पूड़ी बनाती हूँ, मैं पहले ही बेल करके सब रेडी करके रख लेती हूँ और फिर मैं फटाफट से फ्राई कर लेती हूँ। यहाँ पे ऑयल गरम हो चुका है और मैंने कचौरी इसमें ऐड कर दिया है। चलाते हुए स्लो गैस पे इनको गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेना है। लुक एट this, कितना अच्छा कलर आया। पहला बैच बन करके रेडी हो गया। ये है सेकंड बैच। और देखिए कैसे फूला फूला क्रंची स्वादिष्ट यहाँ पे आलू का कचौरी बन करके रेडी हुआ है। आप इन्हें चाय के साथ, चटनी के साथ, किसी के भी साथ इंजॉय कर सकते हो। ठंडी में तो बहुत ही स्वादिष्ट लगता है आलू का कचौरी। आप ज़रूर से बनाइएगा, बिलीव मी आपको पसंद आएगा। देखिए फटा नहीं है, आलू बिल्कुल भी बाहर नहीं आया है। आप इस तरीके से बना के देखिएगा, आपका परफेक्ट रेसिपी बन करके रेडी होगा। मैंने यहाँ पे सर्व कर लिया है और अभी मैं इनको गर्मा गर्म इंजॉय करूँगी। रेसिपी अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर से कीजिएगा। Thank you for watching. फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।